देखिए, मैं और मेरे मित्र मिशन नेताजी, हम बहुत साल से एक हम लोगों ने पूरा मिशन चला रखा है।
हम्म।
उस मिशन के दो फोकस है, फोकस एक ही है लेकिन उसके दो, उसके दो पार्ट हैं।
ओके। हम्म।
उसका पहला पार्ट ये है कि आप, जैसा कि लोगों को पता है और खासकर अभी पिछले कुछ सालों में बहुत सा डॉक्यूमेंट्स इन्फॉर्मेशन बाहर आ गया।
हम्म।
हम इन्फॉर्मेशन एज में रह रहे हैं, तो इस इन्फॉर्मेशन एज में बहुत सी ऐसी चीज़ें जो लोगों को पहले नहीं मालूम थी या पहले मालूम थी लेकिन उनके एविडेंस नहीं थे।
हम्म। नो।
तो आज एक बहुत कहानी क्लियर हो चुकी है इस देश में कि देश को, भारत को आज़ाद कराने में नेताजी की जो, नेताजी की जो भूमिका है वो नंबर वन है।
हम्म। हम्म।
तो ये सरकार को ये चीज़ ऑफिशियली एक्सेप्ट करनी पड़ेगी।
हम्म।
ये हम मुहिम चला रहे हैं और इस बात को लेकर के मैं और मेरे मित्र हम लोग लॉबी करते हैं, हमारा ग्रुप, और हम जो लाइक माइंडेड लोग हैं उनके साथ भी हम कोऑर्डिनेट करते हैं।
हम्म।
जैसे जनरल जी डी बख्शी जो हैं उनके साथ कोऑर्डिनेट किया, कपिल कुमार जी हैं, I N A trust वाले हैं, और ये नेताजी के परिवार के लोग भी।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो हम लोग लाइक माइंडेड लोग जो हैं, हम लोग इस बात को लेकर के पहला जो मुद्दा हमारा, जो हमारा मुद्दा, मुझे बाकी का नहीं पता, हमारा पहला मुद्दा ये है कि भारत को आज़ाद कराने के लिए सबसे बड़ी भूमिका नेताजी सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस की थी, उसको हमें एक्सेप्ट करना चाहिए।
हम्म।
और ये साल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये उनका 125वां जन्म दिवस है और यही भारत के आज़ाद होने का सेवेंटी फिफ्थ ईयर है।
हम्म। हम्म।
उसके साथ में जो दूसरा हमारा जो है, जो ये दोनों जुड़ी हुई चीज़ें अलग नहीं है, नेताजी की लाइफ और आगे की लाइफ ये हमारे लिए अलग नहीं है।
हम्म।
लोग जो हमारे विरोधी हैं वो उल्टी सीधी बातें बोलते रहते हैं।
हम्म।
दूसरी चीज़ ये है कि उनकी जो मौत को लेकर के जो कंट्रोवर्सी है उसको सेटलमेंट हमको चाहिए। जो आज की जो, जो आज की जो घटना है वो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है।
हम्म।
वो इसलिए है कि आप खुद जानते हैं, आप पत्रकार हैं, कि दिल्ली भारत की राजधानी है दिल्ली,
हम्म।
और दिल्ली का मेन स्पॉट है राजपथ, जहाँ हमारी 26 जनवरी की परेड होती है।
हम्म। हम्म।
वो हमारा सिंबल है हमारे देश का।
हम्म।
और यहाँ पे जहाँ पे वो जो कनोपी लगी है वहाँ पे इंग्लैंड के राजा की मूर्ति लगी थी, और वो हटाने की हिम्मत हमारी आज़ाद भारत की सरकार में नहीं हुई थी।
हम्म।
वो हटी है 1968 में जाकर के।
हम्म। हम्म।
ठीक है जी, सरकार हटाने की इच्छुक नहीं थी उसको, पब्लिक विरोध में थी।
हम्म।
और ऊपर से वहां पे हटी है, उसके बाद में लोगों ने बहुत बड़ा लंबा एक, अ, कोशिश की कि महात्मा गांधी की मूर्ति वहां लगा दी जाए, नहीं लगी।
हम्म।
तो वो जगह जिसके बिल्कुल सामने अमर जवान ज्योति है, इंडिया गेट है, और उसके बिल्कुल साथ में नेशनल वॉर मेमोरियल है।
हम्म।
यहाँ हमारी 26 जनवरी की परेड होती है।
हम्म।
ये भारत का दिल्ली का सेंटर पॉइंट है।
हम्म।
इस स्थान पे नेताजी की मूर्ति लगाने का symbolic value, I hope and pray government को मालूम है वो क्या कर रहे हैं।
इसकी सिंबॉलिक वैल्यू आप शायद आपको समझ में कलकत्ता में आनी चाहिए कि इसकी सिंबॉलिक वैल्यू क्या है।
हाँ।
यही नेताजी की मूर्ति अगर कोई मान लीजिए हम लगाते हैं कोई दूर जाकर के, इवन वो 400 मीटर की क्यों ना हो, लेकिन ये जो स्पॉट है, इस स्पॉट की इतनी ज़बरदस्त ज़्यादा भारत की हमारी हिस्ट्री, हमारे हमारे देश में इतनी इंपॉर्टेंस है कि ये आपका पूरे भारत का नंबर वन स्पॉट है।
हम्म हम्म। हम्म।
वहाँ नेताजी की मूर्ति लगने का मतलब अनऑफिशियली एटलीस्ट ऑफिशियली कुछ अप टू सम एक्सटेंट वो ये एडमिट करा जा रहा है कि नेताजी इस देश के लिए नंबर वन है। तो इससे ज़्यादा खुश होने वाली बात और क्या हो सकती है।
एग्जैक्ट
भूलिए मत, इस स्थान पे गांधी जी की मूर्ति लगाने के लिए कम से कम चालीस पचास साल से कैंपेन चले थे, नहीं लगी, और अब गांधी भक्तों को लगने वाली आग, और वो रिएक्ट करेंगे, कुछ सीधा नहीं करेंगे तो इनडायरेक्टली करेंगे।
अच्छा। तो द,
इनडायरेक्टली करने का मतलब कि नेताजी का नाम जोड़ेंगे हिटलर के साथ में, फलाना ढमकाना, तो वो कहीं ना कहीं मिर्ची लगेगी उन लोगों को। मैंने ट्विटर में भी ट्वीट किया उनके बारे में। तो ये होगा, तो लोगों को, हर एक आदमी को ये पसंद नहीं होगा। और मेरा मानना है कि आपके प्रदेश के अंदर भी बहुत से लोग हैं जिनको ये पसंद नहीं होगा। आप भूलिए मत कि वही जगह है जहाँ पे नेताजी को तोजो कुत्ता बोला गया था, तोजोस कुकुर जो बोलते थे ना, वो भी हैं।
हम्म। एकदम।
ऊपर से जन्मजात कांग्रेस पार्टी के चमचे हैं जो बीसी रॉय के ज़माने से जो आ, मतलब जो सुभाष बोस की जड़ें खोदने पे लगे हुए थे वहाँ पे, उनका नाम नहीं चलने देते थे। तो ऐसे बहुत से लोग हैं जो जन्मजात कांग्रेस पार्टी के जिन्होंने जिन्होंने पैर चाटे, वो लोग भी इस बात को लेकर खुश नहीं होंगे।
हम्म।
हो सकता है कुछ लोग मजबूरी के अंदर उनको बाहर से दिखाना पड़े कि मुझे खुशी हो रही है, पर अंदर दिल तो जलेगा बड़ा जबरदस्त उनका।
हम्म।
तो ये कि मेरे को मेरा मानना है कि इसको लेकर रिएक्शन होगा। अब आप देखिए फॉर एग्जाम्पल अपने हमारे देश में देखिए मैं मैं दिल्ली वाला हूँ, लेकिन मेरी इमोशनल अटैचमेंट कलकत्ता से ज़्यादा है, क्योंकि मेरे सारे दोस्त कलकत्ता में रहते हैं।
हम्म।
और आज किस्मत कोविड की वजह से मैं दिल्ली बैठा हूँ, नहीं तो मैं आज इक्कीस तारीख है, मैं इस टाइम पे, मुझे बड़ा बोलने बड़ा बुरा लग रहा है, इस टाइम पे मेरी फ्लाइट थी कलकत्ता की, और मेरा कल लेक्चर था कलकत्ता में वहाँ पे, और जय हिंद ऑडिटोरियम में।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
अनफॉर्चुनेटली बिकॉज ऑफ कोविड मेरे लेक्चर सारे कैंसिल हो गए कलकत्ता के, भोपाल के, आईआईटी कानपुर के। तो मैं आपको जो बता रहा हूँ कि मैं दिल्ली में हूँ, मैं दिल्ली वाला हूँ, लेकिन मेरी इमोशनल अटैचमेंट कलकत्ता में ज़्यादा है, क्योंकि मेरे सारे दोस्त ज़्यादातर वहीं पे रहते हैं। और जो मेरे मित्र कल बाहर भी रहते हैं, अमेरिका में, लंदन में कहीं रहते हैं, वो ज़्यादातर कलकत्ता वाले हैं।
हम्म।
तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आपके जो नेताजी हैं या देश में जितने बड़े बड़े हमारे महानायक हैं, हिस्ट्री में हो या थोड़े मॉडर्न हिस्ट्री के हों, जैसे शिवाजी महाराज है, शिवाजी महाराज की रिस्पेक्ट आप भी करेंगे बंगाल में, मैं आपसे ऑलमोस्ट डेढ़ हज़ार किलोमीटर दूर बैठा हूँ, मैं भी रिस्पेक्ट करूँगा।
हम्म।
लेकिन शिवाजी महाराज की जो रिस्पेक्ट महाराष्ट्र में होती है, उसका मुकाबला आप और मैं नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हम लोग उनके जन्म स्थान से दूर हैं। ये बहुत नेचुरल है ना कि पहले आपको अपनी फैमिली अटैचमेंट दिखाती है, फैमिली आपके लिए खड़ी होती है। उसी तरीके से हर हमारा जितना नेशनल फ्रीडम, हमारे फ्रीडम जो हमारा जो जो नेशनल फ्रीडम हमारा जो मूवमेंट है और जो हमारे आइकन्स हैं, उन सबका उनके होम स्टेट में बहुत ज़बरदस्त सपोर्ट सिस्टम है।
अगर कोई आदमी भगत सिंह के बारे में जिस तरह की बकवास सुभाष बोस के बारे में बंगाल में की गई थी, अगर वहां कर देता तो हम उनको मजा चखाते उसके बाद। ठीक है जी, पैंतालीस या बयालीस एमपी हैं पार्लियामेंट में बंगाल के। ये प्रपोजल है कि मूर्ति वहां उनकी लगनी चाहिए, उनसे तो नहीं आया। जनरल जीडी बख्शी ने उसको प्रमोट किया ना, बख्शी साहब ने प्रमोट किया।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो पॉइंट ये है कि ये प्रपोजल बंगाल से तो नहीं आया। आप तो रिपब्लिक डे परेड में दो साल पहले महात्मा गांधी की फोटो लगा के घूम रहे थे। तो प्रॉब्लम ये हो रही है कि कभी आवाज़ जो आप जो कह रहे हैं ना कि दिल्ली चलो वाली बात सच नहीं हुई या इम्पैक्ट नहीं हुआ, उसका इम्पैक्ट करने का ये कारण था कि भारत के लोग एज और उसमें पर्टिकुलर बंगाली जो थे वो नेताजी के लिए खड़े नहीं हुए। एक ही लैंग्वेज समझ में आती है डेमोक्रेसी में सरकार को कि जनता खड़ी हो जाए। तो क्योंकि बंगाल से आवाज़ नहीं हुई, इस तरह के प्रपोजल बहुत साल पहले आ जाने चाहिए थे। क्यों नहीं बंगाल सरकार ने एक रेजोल्यूशन पास किया आपकी असेंबली में कि भारत के आज़ाद होने में नेताजी की भूमिका सबसे ज़्यादा है, बंगाल से ही फ्रीडम स्ट्रगल स्टार्ट हुई थी, हमारे लोगों ने इतने सेक्रीफाइस यहाँ के लिए किए, तो सरकार को चाहिए कि ये बेकार का जो ये आप जो ढकोसला पीट रहे होगे, दे दी हमें आज़ादी बिना खड़क बिना ढाल, ये हमारे इन फ्रीडम फाइटर्स की, खासकर नेताजी की इंसल्ट है। इसको आप नौटंकी को बंद करो और आप असलियत को मानो। ये प्रपोज ये क्यों नहीं आपकी असेंबली में इमोशनल लेवल पे, जबकि हम लोग बंगाली प्राइड की बहुत बात करते हैं, मैं सुनता हूँ आजकल बंगाली प्राइड, तो बंगाली प्राइड सिर्फ मतलब रसगुल्ला खाने के अंदर है, नेताजी बंगाली प्राइड नहीं है क्या?
हम्म, हम्म।
आपके ही स्टेट से आए हुए आदमी ने देश को आज़ाद करवाया, आपको तो बहुत उसको घमंड होना चाहिए कि सब हम लोग लड़ाई किया, हम लोग नेताजी हमारे में से निकल के आए थे। लेकिन हम देखते क्या हैं कि वो जब भी कोई धरनाबाजी है तो भाजपा हो चाहे टीएमसी हो, गांधी की मूर्ति नीचे जाके बैठ जाएंगे। और अभी भी बोलने में लोगों को शर्म आती है कि साहब भारत को आज़ाद, सब मुझे बताइए कि बंगाल में से कितने बड़े कौन किस किस बड़े लीडर ने या किसी ल्यूमिनरी ने, कोई फिल्म इंडस्ट्री का हो या कोई मीडिया का हो, किसी का भी हो, don't take the name of Srijit Mukherjee because उनके साथ बैठ के हमने फिल्म बनवाई थी, तो उनको छोड़ दीजिए। किस बंगाल के बड़े ल्यूमिनरी ने पिछले पच्चीस साल में या उससे पहले किसने ये बात बोली है पब्लिकली कि भारत को आज़ाद कराने में नेताजी की भूमिका सबसे नंबर वन थी? से इंडिपेंडेंस देश को आज़ादी मिली है, बदकिस्मती से वहाँ की शुरुआत के चालीस पचास सालों में कांग्रेस पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी का राज रहा, और वो दोनों के दोनों, चाहे वो बीसी रॉय हों चाहे आपने बाद में लाल सलाम वाले आए थे, वो नेताजी से हॉस्टाइल थे वो लोग। तो ऑब्वियसली पूरी जनरेशन्स का ब्रेन वॉश वहाँ पे हो गया कि लोगों को, लोगों में सेंसिटिविटी खत्म हो गई। शायद मेरा मानना है, अगर आप मुझसे पूछेंगे तो जो अपने मिडिल क्लास के लोग हैं नेताजी को लेकर के, वो तो उनमें मिडिल क्लास के लोगों में काफ़ी अवेयरनेस है, वो बहुत इज्जत करते हैं। लेकिन जैसे जैसे आप ऊपर चले जाएंगे, जो साहब लोग हैं, मैं मैं ये नहीं कह रहा कि सारे के सारे कलकत्ता क्लब में जाने वाले ऐसे हैं, लेकिन जो बड़े लोग हैं जो पोजीशन ऑफ पावर में, उनको उनमें सेंसिटिविटी नहीं है, उनको इंटरेस्ट नहीं है इस केस के अंदर। और खासकर पॉलिटिकल जमात आपकी जो है, मेरा मानना है वो गांधी भक्ति में डूबी हुई है, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे टीएमसी हो, चाहे कोई और हो, उसमें इंटरेस्ट नहीं है। आपने नाम लिया फॉरवर्ड ब्लॉक का। फॉरवर्ड ब्लॉक के बारे में समझना जरूरी कि फॉरवर्ड ब्लॉक जो था वो एक अनाथ बच्चा था। नेताजी उसको जन्म दिए, लेकिन वो एकदम से चले गए देश छोड़ के, तो उनको कभी टाइम नहीं मिला उसको बिल्डअप करना। वो बिल्डअप करने के लिए ही वो भारत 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 भर में भ्रमण कर रहे थे, यूपी में गए, बहुत जगह गए, लेकिन उसको शेप देने से पहले ही नेताजी बाहर चले गए। उनके पीछे सब लोगों को अरेस्ट करके उनको मारा पीटा गया बड़ी बुरी तरह से। तो वो ये कभी फॉरवर्ड ब्लॉक जो है एक फॉर्मेडेबल फोर्स नहीं बन सका। उसके बाद में 1950 के दशक में कम्युनिस्ट पार्टी के लोगों ने उसमें इन्फिल्ट्रेट किया और उसके बंटवारा करवा दिया। जिस पार्टी को आप फॉरवर्ड ब्लॉक कह रहे हैं वो नेताजी की पार्टी का एक कम्युनिस्ट ऑफशूट है। तो वो बेचारे जो हैं, मैं उसमें ये नहीं बोलूँगा क्योंकि मैं उन लोगों से मिल चुका हूँ, मैंने वहाँ भी लेक्चर दिया, मैं ये नहीं कहता कि उनका उन्होंने कुछ किया नहीं, उन्होंने डिमांड उठाई, उन्होंने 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 नेताजी को लेकर के पहले से बातें उठाई हैं, मुखर्जी कमीशन बनवाने में उनका हाथ था। तो ऐसा नहीं है कि वो लोग उछालते आए हैं, इनफैक्ट पार्लियामेंट में भी उन्होंने बातें बोली है, मैं ये कह रहा हूँ वो सब है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो पार्टी बेसिकली लेफ्ट फ्रंट का हिस्सा थी, तो वो कभी वो मतलब बहुत ज़्यादा काम वो नहीं कर सके, उसका इम्पैक्ट नहीं हुआ, क्योंकि आफ्टर ऑल वो लेफ्ट वाले हॉस्टाइल थे, ये लेफ्ट का ही हिस्सा थे करके। तो कभी-कभी जनता की इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए और उनका वो नेताजी की डेथ को लेकर के और बातों को वो बोलते तो आए थे, लेकिन उसका इम्पैक्ट कभी खास ज़्यादा हुआ नहीं। लेकिन क्योंकि मैंने कहा ना कि महाराष्ट्र में सिर्फ शिवाजी महाराज के बारे में सिर्फ एक पार्टी के लोग नहीं बोलते, तो Netaji is does not belong to only his family और टू फॉरवर्ड ब्लॉक।
আমাদের ভিডিও ভালো লাগলে লাইক এবং শেয়ার করুন। কমেন্ট সেকশনে গিয়ে জানান আপনাদের মতামত। আরও ভিডিও পেতে আমাদের চ্যানেল সাবস্ক্রাইব করুন এবং প্রতি মুহূর্তে খবরের আপডেট পেতে প্রেস করুন বেল আইকন।